नमस्कार बहुत स्वागत आपका इस्पेशल रिपोर्ट में मैं हो रिनू नेतन्याहों को इरान से एक बहुत बड़ा जटका लगा है इरान में रहने वाले यहूदी अब इसराइल से लड़ने को तयार हैं दुनिया में बहुत कम लोग जानते होंगे कि इसराइल के बाद पश्चिमैश्या में यहूदियों कि सबसे बड़ी आबादी इरान में रहती है और यहां एक यहूदी सांसद भी है अभिरान की इसी यहूदी सांसद ने इसराइल के प्रणानमंतरी नेतन नाहू को धमकी दी है और कहा है कि अगर इरान पर हमला करने की कोशिश की तो इस्राइल का वजूद ही मिटे जाएगा इस्राइल को मिचा देगा इरान का यहूदी लड़ा का एक अक्टूबर दो हजार चोभीस को दो हजार बलिस्टिक मिसाईलों से हमला करने वाला इरान क्या इस्राइल पर फिर भैंकर हमले करने जा रहा है ऐसे दावे क्यों किये जा रहे हैं कि इरान के सवर्थन में यहूदियों का एक वर्ग इसराइल का वजूद मिटानी की तैयारी में जूट गया है क्या वाकई इरान के सुप्रेम लिडर अली खामनेई के पास यहूदी ब्रिगेड है जो इसराइल का वजूद मिटा सकती है ये दावे और कयास इसलिए लगाए जा रहे हैं क्योंकि एरान में एक यहूदी सांसद ने ऐसा बयान दिया है जिसने प्रधान मंतरी नेतनियाहू के साथ साथ रक्षा मंतरी योग गैलन्ट और इसराइल के टॉप कमांडो के होश उड़ा दिये है इरान के इस एहूदी सांसद का नाम हुमायू सामेह या नजफाबादी है जिसने प्रेस ट्रीवी पर बहुत बड़ा दावा कर दिया है खाम नई की यहूदी ब्रिगेड नेतनियाहू से लेगी बदला एरान में एक यहुदी सांसद हिमायू सामेह या नजभाबादी ने इसराइली प्रधानमंत्री वे नियामिन नेतनियाहू को धमकी देते हुए एक अक्टूवर को मिसाईल हमले का जबाब में अगर श्रिया देश इरान पर इसराइल हमला करता है तो ये नेतनियाहू सरकार के मुर्खता साबित करने वाला ख़द्म साबित होगा यहुदी सांसद हुमाईू ने नेतनियाहु सरकार को चेताउनी देते हुए प्रेस टीवी पर कहा है कि इसराइल को एक बार फिर से एरान नया हमला करके चौका सकता है हुमाईू नस्वाबादी ने यहां तक दावा किया है कि इसराइल के वज़े से पूरे पर्श्रिम एश्रिया में चौतर फा युद्ध शुरू हो सकता है कई लोगों के दिमाग में सवाल कौद रहा होगा कि इरान में यहुदी कहां से आगे हैं और यहुदियों के कट्टर दुश्मन माने जाने वाले इरान का साथ यहुदी क्यों देंगी हम आपको एक चौकाने वाला आकड़ा दिखाते हैं जो साबित करता है कि इरान में मौजूद यहुदी पूरी तरह से इरान के सुप्रेम लिडर अली खामनेई के वफादार हैं वो जितनी मुहबत अली खामनेई से करते हैं उससे कही जादा नफरत इरान के यहुदी ने तन्याहू और इसराइल से करते हैं जरा देखिए इस वक्त इरान में कितने यहुदी रह रहे हैं साल 2022 में जारी हुए आंकड़ों के मताबिक इरान में इस वक्त 9200 से जादा यहुदी रहते हैं पश्चम यशिया में इसराइल के बाद सबसे जादा यहुदी इरान में ही रहते हैं 1948 तक इरान में एक लाक यहुदी रहा करते थे लेकिन बदले हालातों की वजह से अब इरान में 9200 यहुदी बचे हैं इरान में रहने वाले यहुदीों को इरान का वफादार माना चाता है इसलिए इरान के यहुदी सांसद हुमाईू सामेह याह नजफाबादी दावा कर रहे ही कि इरान को इसराइल नहीं हरा पाएगा इरान का खुर्रम चैनेंज जी हाँ इरान की चौथी पेड़ी के खुर्रम शेहर मिसाइल के आने के बाद से ही इरान का कॉंट्विडन्स हाई है इरान की हाइपरसोनिक मिसाइल की ताकत भी जोड़ है जिसके आगे कभी कभी आयरेड डोम भी नाकाम हो जाता है खामनेई का खर्रम चैलेंज इरान को हराने वाला पैदा नहीं हुआ एक अक्टूबर को इसराइल पर मिसालों की बारिश करने वाले खामनेई भी अब आर पार की जंग करने को आमादा हो चुके हैं मिडलिस्ट के दावों के मताबिक इरान को लग रहा है कि अगर इसराइल पर जल्दी ही दोबारा अचेक नहीं किया तो इसराइल इरानी सेना के टॉप कमांडर और नेताओं को भी उसी तरह से टारगेट किलिक कर सकता है जैसे हमास और हजबूला के धाकर नेताओं और कमांडरो को मारा गया है इसलिए इरान ने अपनी मिसाइल ताकत के दम पर इसराइल पर भायंकर हमले की तैयारी पूरी कर ली है खास तोर से हाइपरसोनिक मिसाइलों से एरान इसराइल पर कभी भी दोबारा हमला कर सकता है अब आप जरा ये जान लिजे खामने मिसाइलों से ही इसराइल पर हमला करने पर क्यों उतारू है इरान का जरा ये वीडियो देखिए इस वीडियो के बारे में इरान का दावा है कि ये सुरंग बंकर जमीन से 500 मीटर की गहराई में एक पहाड़ी के नीचे मौझूद है इस सुरंग बंकर में इरान के F-4 फैंटम जेट से लेकर कुरूज, बलिस्टिक और हाईपरसोनिक मिसाईलों को साफ देखा जा सकता है इस साल आपरेल दो हजाईल पर किये गए इरान के पहले हमले के बाद इरानी नीज आउटलेट आईएस एने और दे इरान प्रेमियर के जरिये इरान की मिसाईलों के बारे में जानकारी दी थी जिसमें इरान के ऐसी नौ मिसाईलों को दिखाया गया था जो इसराईल को पूरी तरह से तबाह कर सकती है और इरान ने ऐसा करके भी दिखा दिया है हम आपको बता दियें कि अमेरिकी वाई उसेने के जरनल केनेथ मेकेंजी ने दो हजार तेईस में कॉवर्णिस को बताया था कि एरान के पास तीन हजाद से ज़दा बलिस्टिक मिसाईले हैं ये रिपोर्ट ढ़ाई साल पहले की है अब तो और भी ज़दा बलिस्टिक मिसाईले इरान के पास हो सकती है कुछ रिपोर्ट में तो यहां तक दावा किया गया है कि इरान के पास दो लाग से ज़दा मिसाईले हैं जो इसराईल को आसानी से तबाह कर सकती है इरान की सबसे नई मिसाइलों में मेडियम रेंज की बलिस्टिक मिसाइल हुरम शहर ने इसराइल के होश उड़ा दिये हैं इरान के खुरम शहर के नाम पर बनी हुरम शहर मिसाइल की रेंज 2000 किलो मिटर है खुरम शहर मिसाइल की स्पीड 9,878 किलो मिटर प्रती घंटे से 19,756 किलो मिटर प्रती घंटे के बीच है जो इसराइल पर बहुत भारी सावित हो सकती है वह ये शहाब 3 मिसाइल की रेंज 1300 किलो मिटर है जो 8640 किलो मिटर की रफ़तार से हमला करती है जबके शहाब 4 की रेंज 2000 किलो मिटर जो धुनी से तीन गुना रफ़तार से हमला करती है इमाद की रेंज 1700 किलो मिटर है इसकी स्पीड का खुलासा नहीं किया गया है जब कि एरान के हाईपोसवनिक मिसाईल फता से पांच गुनात तेज रफटार से उडान भटी है इसके अलावा एरान की इमाद और गड़र मिसाईल ने इसराईल पर पहले चरण का हमला करके इसराईल को चौका दिया था वही इरान के खैबर शेकर ने इसराइल के 3 सैनी अड़ों को 1 अक्टूबर के दिन जबरदस्त नुकसान पहुचाया था वही इरान के हज कासिम मिसाइल भी इसराइल के ताबूत में आखरी किल छोक सकती है हज कासिम की रेंज 1400 किलो मिटर है इरान के मिसाइल हमले के भीसर खत्रे को देखते हुए अमेरिका और इसराइल ने युद धस्तर पर रणनीती तयार की है सूत्रों के मुताबिक अमेरिका और इसराइल में एक सीक्रेट डील हुई है जिसके तहट इसरायल फ्रंट पर रहकर इरान के अंदर हमले करेगा और अमेरिका इरान के अंदर ग्रिह युद्ध की आग भड़काएगा अमेरिका और इसरायल ने मिलकर इरान के खिलाफ इस टू फ्रंट वार की तैयारी पूरी कर ली है दस अक्टूबर को देर रात इसरायली सेक्यूरेटी कैबिनेट की बैचक होई इस सेक्यूरेटी कैबिनेट की बैचक में इरान पर हमलों के मुद्दों पर वोटिंग हुई पूरी कैबिनेट ने इरान पर हमले का समर्थन किया है इस बैठक को एरान पर हमलों से पहले अंतिम बैठक कहा जा रहा है संकेत साफ है कि इसराइल के प्लैन में अब कोई बदलाव नहीं होने वाला है इसराइल के रक्षा मंत्री यौग गैलेंट ने सबसे विनाशक संकेत दिये हैं गैलेंट ने कहा है कि स्वर्गे के दौर खूल चुके हैं सही समया चुका है इस बैठक का मतलम माना जा रहा है कि इसराइल इरान के परमालु सेयंत्रों पर हमले करने वाला है इसराइल ने ऐलान कर दिया है कि प्रॉक्स इरान के हाथ पैर हैं अब इन्हें काटने के बज़ाए इनका सिर्क चलने का वक्त आ चुका है इसराइल के लिए सबसे बड़ा खत्रा है इरान क्योंकि इरान की वज़े से ही इसराइल को साथ फरंट पर जंग लड़नी पड़ रही है इसराइल को लिबनान, गाजा पर्टी, इराक, वेस्ट बेंक, सीरिया, यमन और इरान से जंग लड़नी पड़ रही है इन सब का शक्ती किंदर तहरान है और अगर तहरान को खत्म कर दिया गया तो इसराइल के इन दुश्मनों की ताकत अपने आप खत्म हो जाएगी अब देखना होगा इरान इसराइल पर पहले बड़ा हमला करता है या फिर इसराइल इरान का वही हाल करेगा जो गाजा और लिबनान का इस वक्त हो रहा है इसराइल ने लेबनान के बार जब में बहुत बड़ा हमला किया इडियाफ की एर स्ट्रैक में कई बहु मनजराइ मारते जमी दोस हो गई तो बहुत दक्षणी लेबनान के नकौरा में भीषण लड़ाई चारी है दक्षणी लेबनान में तनात सायुक्त रास्ट की शांती सेना के हैड क्वाडर पर भी हमला हुआ और यहां तनात एक जवान को भी कोली लगी वार जोन की तरह ही डरावना अपडेट इरान से आय है जहां इरान इस्वाइल ने एक नई तरह का हमला शुरू कर दिया है एक अक्तूबर को इरान ने जहां टार्गेट सेट किये थे वही पर 200 मिसाइले की री फटी और इस्वाइल धुआ धुआ हो गया लेकिन अब खामनेई के ओर पर मिसाइलें जिस लोकेशन पर हमला करेंगी इसकी कोई गैरंटी नहीं है क्योंकि बटन दबने के बाद इनी मिसाइलों को इसराइल कंट्रोल में लेकर टार्गेट सेट कर सकता है ये तो बिल्कुल ताज्जुब की बात है लेकिन याद करिए कि कैसे बेरूत में हिजबुल्ला लड़ाकों के पेजर फटने लगे थे कैसे उनके वाके टॉकी बंबन गए थे इसराइल इरान को भी उसी तरह दहला सकता है इसकी रिहलसल हो गई है इसराइल हमास और हिजबुल्ला के बाद तीसरे नमबर पर तहरान का दहलाना तै है इसराइल से दुश्मनी कितनी भारी पड़ती है यह गाजा इन तस्वीरों से समझी है यहाँ पर एर स्ट्राइक हुई है यह आप देख सकते हैं अभी लोग जो जखमी होए है उनको निकाला जा रहा है एक रिस्क्यू उपरेशन चलाया जा रहा है लगातार इसराइल की तरफ से हमले किये जाना है तो फिलाल यह जो आप इरिद गित देख रहे हैं यह रिलीफ इंड रिस्क्यू उपरेशन की टीमें हैं जो यहाँ पर अभी पहुंची है अभी यह क्या पना मुश्किल है कि अंदर क्या हुआ है लेकिन यहाँ से यह है ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट शुकरवार रात से उठा जबालिया में बारूदी जलजला अब जाकर शान्त हुआ लेकिन इसकी चपेट में आकर 22 लोग बेमौत मारे गए नब्बे की जिंदगी दाउं पर लगी है इसराईल इसी तरह वेस्ट बैंक में हमास को बेहरहमी से फीट रहा है लेकिन राफ़ा में कासिम ब्रिगेट जोरदार पलटवार करने लगी है कासिम ब्रिगेट ने इसराईल के दो टैंक और बुल्डोजर के चीथलो उड़ा दिया है अलजनेना इलाके में यासीन 105 अंटी आर्मर विस्पोटक गोले का इस्तमाल करके इसराईली सेना के दो मरकावा टैंक और एक D9 बुल्डोजर को बर्बाद किया गया है अलगी हमास और हिजबुल्ला दोनों को तेहरान से आई अलर्ट ने सन कर दिया है एरान में 11 अक्तुबर को कुछ ऐसा हुआ जिससे एरान के मिसाईल लॉंच तो होगी लेकिन भटेगी वहाँ जहां नेतन याहू चाहेंगे इस बुल्ला के रॉकेट उड़ेंगे लेकिन भटेंगे वहाँ जहां इसराईल के आर्मी तै करेगी हमास और हूती के हत्यारों का यही हाल होने वाला है इसराइल के दुश्मन अब अपने ही हत्यारों से जलेंगे नेतर्याहू ने साइबर युद्ध शुरू कर दिया है इसराइल हाइटेक लड़ाई से सभी दुश्मनों का सफाया करने जा रहा है पहले घजा, फिर बेरूद, और अब तहरान का नंबर इसराइल के टार्गेट सेट है, टाइमिंग फिक्स है, तबाही का लेवल भी लॉक है एक-एकर दुश्मनों का सफाया, शेहरों की बरबादी, दुश्मन ग्रुप की पूरी लीडर्शिप का खादमा नेतरियाहू ने हमास और हिजबुला को जिस तरह कुचला है, उससे भी खौपनाक अंजाम इरान को भुगतना पड़ सकता है इसका ट्रेलर 11 अक्तूबर को इसराइल ने दिखा दिया है, शनिवार को इरान की वार्ल लाइफ लाइन हैक कर दी गई थी इसराइल ने ऐसा कुछ किया, जिससे तहरान में कोहराम मच गया आधी रात को इसराइल वार रूम ने ये मैसिच सोशल मीडिया पर पोस्ट कर, तहरान को थ्रेट से अलर्ट भी कर दिया है इरान में साइबर अटैक हुआ इस अटैक के माइने क्या है क्या इरान में सब कुछ इसराइल कंट्रोल कर सकता है डीटेल डरावनी है इसराइल के दुश्मनों के लिए भैयानत जानेंगे नेतन याहू का मोस्ट पॉफुल वार ब्लैन दोसों मिसाइल हमलों के बाद का पूरा ब्लूप्रेंट मगर वार जोन का ये विद्वनसक द्रिश्चे देखने चलिए हाइफा, गैलीली और लेबनान वॉडर पर इसराइल की जमीन जल रही है देख सकते हैं तस्वीरों में की ये जो घर है वो पूरी तरह से उजड़ गया है और कुछ ऐसे मिसाइल और रॉकेट प्रोजेक्टाइल होते हैं जो बासिंदे जो यहां के हैं इसराइली उनके घरों तक पहुँच जाते हैं अब आप देखिए तस्वीर कि जो यहां पर मिसाइल गरी उसकी वज़े से यह जो सोलर सिस्टम है पानी गरम करनी के लिए बैसिकली यह सोलर सिस्टम है वो पूरी उसके कांच जो है तूट गए हैं बिखर गए हैं देखिए कांच की टुकड़े आपको दिखाई दे रहे हैं यह सोलर सिस्टम पूरी तरसे नस्ट हो गया है इस बुल्ला ने हाइपा को बेहसाब रॉकेट से छनली कर दिया है रॉकेट स्ट्राइक देर रात में शुरू हुई और भोर तक इसराईल को धुल्चाती रही जब हाइपा में रॉकेट फट रहे थे तब बेरूत में भी बारूदी धमाके से धर्ती धर्रा रही थी बेरूत के आजमान में काला धुआ बारा अक्तूबर की सुबा तक उखता रहा इसराइल ने अन्दादू थुद हमले के साथ लिबनान में हिजबुल्ला को 22 शेरों में डेथ वारेंट का इस्तिहार चापा है यह जो आप इरिद गरिद देख रहे हैं यह हर तरफ से तबाही है मैं दूसरे साइड से आपको दिखाने के कोश्च करूँगा यह आप देख सकते हैं यहां की गाड़ियां किस तरीके से बरबाद हुई है क्योंकि यहां पे लगातार इसराइल की तरफ से सिट्राइक्स की जा रही है और यहां पर इसराइल को लगा था के हिजबुला के कमांडर इस एरिया में है और जहां पे भी उनको कोई इन्फॉमिशन मिलती है वो उन ही इलाकों को बरबाद कर देते हैं यह आप देख सकते हैं कि यह बिलकुल बड़े पैमाने पे यहां तबाही हुई है जहां पे भी आप नजर दोड़ाएंगे वहां पे तबाही दिख रही है तबाही के मनजर नियूज एटीन नेटवर्क पे आप देख सकते हैं इसराइल ने लिबनान के एताल शाप, रामिया और हनीन जैसे बाईस इलाके हिजबुल्ला लड़ाकों को खाली करने के आदेश दिये हैं आईडीफ ने बाईस इलाके खाली कर अलवली सागर की तरफ भाग जाने का फर्मान सुनाया है दक्षणी लिबनान में इसराइल ने तूफानी हमले शुरू कर दिये हैं इसराइल ने लिबनान के माईसरा केसरवेन पर भीशन हमले किये हैं दक्षणी लिबनान के बारजा में भी आईडीफ ने जंगी जेट से बेहसाब बंबरसा हैं उदर बेरूत में भी इसराईल बारूत की मातरा कम नहीं पड़ने दे रहा है इस बीद बेरूत में igen प्रयोट में गए हिजबुल्ला के टॉप कमांडर और इरान के कमांडर के शवों की शिनाख भी हो गई है इरान की इसलामिक रेवुलूशन गार्ड्स कॉप्स के टॉप कमांडर अबास निल फुरुशान की डेट बॉडी भी मिल गई है आयार जीसी कमांडर अबास की मौत नसर अल्ला पर हुए हमले में हुई थी कितनी तबाही हुई है यहां पर मैं यहां से दिखाने की कोशिश करूँगा आपको के यहां पर रॉकेट गिरे हैं और रॉकेट की वज़ा से आप देख सकते हैं बिल्डिंस में यहां पर क्या तबाही हुई है सब कुछ बिख्रा पड़ा है और कई लोगों की मौत हुई है इस हमले में और लगातार इसराइल की तरफ से रोकेट्स दागे जा रहे हैं और हिजबुल्ला की तरफ से भी अटाक किये जा रहे हैं बेरूत में भीशन मंबारी हो रही है और इस बीच एक बार फिर से इरान ने लिबनान के समर्थन की बात की है इरान के संसत के अध्यक्ष मुहमद बागेर बेरूत में हैं और इस्राइली हवाई हमलों से बचे खंड हरूं का दौरा कर रहे हैं बेरूत की बरबादी की तस्वीरे इरान के संसत के अध्यक्ष मुहमद बागेर गालिबफ ने भी महसूस की इरान दौरे पर पहुंचे गालिबफ ने बेरूत में उस जगा का दौरा किया जहां नसरल्ला मारा गया बारूदी खंडर के धेर को देख इरान के पूर्फ सेनने कमांडर गालिबफ का खून खौल गया गालिबफ ने नसरल्ला की मौत की जगा से ऐलान किया है कि सुप्रीम लीडर खामनेई ने इसराइल की तबाही तक हिजबुल्ला का युद्व में साथ देने का एलान किया है अपने बाशन के बाद गालिबफ ने लिबनान के कारिवाह कुदान मंतरी नजीब मिकाती से मुलाकात की है इस बैठक के बाद हिजबुल्ला के मीडिया उफिसर हज मुहम्मद अफीफ ने नितनियाहू को डायरेक्ट थमकी दी है हिजबुल्ला और एरान की धंकिया एक तरफ है और दूसरी तरफ है इसराइल का नेक्स्ट अक्शन इसराइल ने साइबर एटक की थ्रिलर अक्शन से तेहरान की टेंशन बढ़ा दिये इसराइल का साइबर हमला शुरू हो चुका है जो की हर गुजरते दिन बड़ा और विस्पोटक होता जाएगा इरान के साइबर स्पेस के पूर्फ सचिप फिरोजबादी ने इरान इंटरनाशनल के हवाले से दावा किया है कि इरान पर बहुत बड़ा साइबर हमला हुआ है साइबर एटक के दाइरे में इरान हकूमत का हर महकमा आया है यहां तक कि इरान के न्यूकलिर साइट को भी साइबर एटक से निशाना बनाये गया है साइबर एटक की जद में इरान के बंदरगा, ट्रांसपोर्ट, इंदन सप्लाई सिस्टम तक आये है साइबर एटक का असर तहरान से लेकर एरान के सभी बड़े शहरों में दिखाई देने लगा है साइबर एटक के बाद एरान के सभी सीक्रेट उडा लिये गए है मतलब ये कि एरान के हत्यारों का रिमोट कंट्रोल अब तेलवीब में है जिसे जब चाहे इसराइल दबाएगा और एरान को दहलाएगा हाइटेक लड़ाई में इसराइल की साइबर आरमी बेजोड मानी जाती है जो जब चाहेगी तहरान को कबाल खाने में बदलने का दम रखती है तकनीक के दम से जीते जाते हैं इरान को भी ये पता है। इसलिए साइबर अटाक के बाद इरान ने बड़े फैसले देने शुरू कर दिये हैं। इरान के सभी हत्यारों को हैकर इसराइल इरान से बदला लेना शुरू कर सकता है। इसराइल के हाथ अगर इरान की मिसाइल सिस्टम की चाबी होगी तो अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं कि युद्ध का नतीजा क्या होगा। इसराइल से मिले जटके के बाद अमेरिका ने इरान पर मैक्सिमम प्रेशर बना हुआ है। इसराइल कभी एक अक्तूबर का बदला लेना शुरू कर सकता है। अमेरिका इसी ताक में बैठा है कि इसराइल इरान को दहलाए और पिर सूपर पावर शिया आर्क पर अपना टोटल कंट्रोल जमा ले। लेकिन इरान भी प्लान का सिगनल बताया जा रहा है। लेबनान में इरान के आने भर की देर है फिर आरपार का युद्ध शुरू होगा जिसमें सभी लिमिट क्रॉस होनी तैह है।